Hello students, today we will discuss about the ring size of D glucose. Last lecture में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि Glucose जो है वो रिंग साइज में, रिंग फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ओपन चेन में तो बहुत ही कम अमाउंट में एग्जिस्ट करता है। It is existing in the ring structure. अब रिंग स्ट्रक्चर कब बनी, कैसे बनी थी हमारी रिंग स्ट्रक्चर? ऐसे बनी थी कि जो हाइड्रोक्साइल ग्रुप्स थे Glucose के वो इंट्रामोलिकुलरली रिएक्ट कर रहे थे एल्डिहाइडिक ग्रुप के साथ and gives you hemi acetal ring form structure. अब हमारे पास तो Glucose में हाइड्रोक्साइल ग्रुप सेकंड कार्बन पे भी है, थर्ड पे भी है, फोर्थ पे भी है, फिफ्थ पे भी है और सिक्स्थ पे भी है। अगर सेकंड कार्बन का हाइड्रोक्साइल ग्रुप एल्डिहाइडिक ग्रुप के साथ रिएक्ट करता है तो हमें थर्ड थ्री मेंबर रिंग मिलती है। थर्ड कार्बन का ओ एच रिएक्ट करता है तो हमें फोर मेंबर रिंग मिलती है। फोर्थ का रिएक्ट करता है तो फाइव मेंबर रिंग मिलती है। फिफ्थ का रिएक्ट करता है तो सिक्स मेंबर रिंग और सेप सिक्स कार्बन का ओ एच अगर रिएक्ट करता है एल्डिहाइडिक ग्रुप के साथ तो हमें सेवन मेंबर रिंग मिल सकती है। तो there there is a possibility of the formation of three, four, five, six and seven member ring. But glucose is exist only in the six member ring. वो खाली सिक्स मेंबर रिंग में ही एग्जिस्ट करता है। क्यों? तो उसके लिए देखिए, हम ये देखेंगे कि अगर थ्री और फोर मेंबर रिंग बनेंगी तो वो बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल होंगी। क्यों? जब रिंग थ्री और फोर मेंबर बनेंगी तो वो बहुत ही साइज क्या हो जाएगा, स्मॉल हो जाएगा, तो सारे एटम पास पास हो जाएंगे, सब्सटीट्यूएंट्स आपके एटम्स के पास पास हो जाएंगे। उससे क्या होगा, there will increase the there will increase repulsion among the atoms. और रिपल्शन जब होगा तो मॉलिक्यूल में जब रिपल्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो एनर्जी मॉलिक्यूल की बढ़ जाती है और मॉलिक्यूल की एनर्जी जैसे ही बढ़ती है मॉलिक्यूल अनस्टेबल हो जाता है। तो थ्री और फोर मेंबर रिंग की पॉसिबिलिटी नहीं है। सेवन मेंबर रिंग की पॉसिबिलिटी भी रूल्ड आउट की गई because in the formation of seven member ring there is a requirement of high entropy of activation. ज़्यादा एंट्रोपी ऑफ एक्टिवेशन की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए सेवन मेंबर रिंग नहीं बनेगी। अब बात आती है फाइव और six member ring. These rings are equally stable. तो either the glucose will exist in five member ring और इन सिक्स मेंबर रिंग, दोनों बराबर हैं। बट हम कह रहे हैं कि Glucose सिक्स मेंबर रिंग में ही एग्जिस्ट करता है। क्यों? क्योंकि साइंटिस्ट ने ये प्रूव किया है कि glucose is existing only in the six member ring. वो उन्होंने कैसे करा? उन्होंने एक सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स करे, कुछ एक्सपेरिमेंट्स करे, कुछ पर्टिकुलर रिएजेंट्स के साथ इसको रिएक्ट कराया और लास्ट में जो प्रोडक्ट मिला था वो मिला था trimethoxy glutaric acid and the dimethoxy succinic acid. अब हम क्या करेंगे, Glucose को पहले सिक्स मेंबर रिंग मिलेंगे, उससे वो सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट करेंगे ऑन पेपर और हम देखते हैं लास्ट में हमें प्रोडक्ट क्या मिलता है। फिर दोबारा हम Glucose को फाइव मेंबर रिंग में लिखेंगे और उससे सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट करेंगे, उससे हम देखते हैं क्या मिलता है। जिसमें भी आपको ट्राईमिथॉक्सी ग्लूटेरिक एसिड और dimethoxy succinic acid as a main product मिले, इसका मतलब glucose is existing in the in that particular ring. ये देखिए मैंने सिक्स मेंबर रिंग ली है, रिंग साइज यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए रिंग यहाँ से शुरू हुई है one two three four five and six.
This is beta D glucose because O H on the first carbon is on the left hand side. First reagent था वो था methyl alcohol in the presence of H C L. इस रिएजेंट की प्रेजेंस में जो एनोमेरिक कार्बन है, this first carbon is the anomeric carbon, इसका हाइड्रोक्साइल ग्रुप जो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ओ सी एस थ्री में। तो this O H get converted into O C S three and the rest of the structure will remain same. और किसी स्ट्रक्चर और बाकी स्ट्रक्चर में कोई भी चेंज नहीं आएगा, सिर्फ हमें इस रिएजेंट की प्रेजेंस में ओ सी एस, ओ एच को ओ सी एस थ्री में कन्वर्ट करना है। This is the methyl beta D glucoside because this linkage is glucosidic linkage. अगला जो रिएजेंट है that is dimethyl sulphate in the presence of sodium hydroxide. इस रिएजेंट का, का क्या काम है, देखिए फर्स्ट कार्बन पे तो ओ सी एस थ्री आ ही चुका है। इस रिएजेंट का काम है कि जितने भी बाकी ओ एच यहाँ पे बचे हैं कंपाउंड में वो किस में कन्वर्ट हो जाएँगे, ओ सी एस थ्री में। तो अब हमारे कंपाउंड में कितने ओ एच बचे हैं, one two three and four. All these four hydroxyl groups get converted into the methoxy groups. तो देखिए हमने यहाँ सेकंड कार्बन पे देखिए यहाँ ओ एच था, now here O C S three, third carbon पे भी इधर O C S three, O C S three, six carbon पे भी ओ सी एस थ्री। इस कंपाउंड का नाम है methyl two three four six tetra O methyl beta D glucoside. तो ये हमारा कंपाउंड बना है। तो यहाँ पे जो आपका ये कंपाउंड बना है ऊपर वाला कंपाउंड, तो हमने दो रिएजेंट्स से रिएक्शन कराई है अभी, मिथाइल अल्कोहल से फर्स्ट स्टेप में, सेकंड स्टेप में हमने डायमिथाइल सल्फेट से कराई है। थर्ड स्टेप में हम हाइड्रोलाइसिस कराएँगे in the presence of dilute H C L. अब इस रिएजेंट का काम क्या है, इस रिएजेंट का काम ये है कि जो हमारा फर्स्ट कार्बन जो ओ सी एस थ्री में कन्वर्ट हो गया है O H, this is the glycosidic linkage, इसका हाइड्रोलिसिस होगा खाली। तो ये डाइल्यूट एच सी एल की प्रेजेंस में जो फर्स्ट कार्बन का ओ सी एस थ्री था that get converted into O H again and the rest of the structure will remain same, और हमें कोई चेंज नहीं करना है। अब जब हमारा फर्स्ट कार्बन वापस ओ एच ग्रुप में कन्वर्ट हो गया है तो now there is a possibility of ring opening here, क्योंकि हमने म्यूटा रोटेशन में पढ़ा था कि in the presence of water molecule, water molecule तो रहेगा ही इस रिएक्शन में, देखिए वाटर मोलिक्यूल रिलीज हो रहा है, तो उसकी प्रेजेंस में यहाँ रिंग ओपनिंग हो सकती है। जब रिंग ओपनिंग यहाँ पे होगी तो देखिए ये बॉन्ड टूटेगा यहाँ पे, जब ये बॉन्ड टूटेगा तो ये वापस किस में कन्वर्ट होगा, ओ एच यहाँ लग जाएगा, तो फिफ्थ कार्बन पे वापस क्या आ गया देखिए O H, and the first carbon get converted again in the aldehydic group. और बाकी स्ट्रक्चर देखिए सेम, बाकी स्ट्रक्चर सेम का मतलब ये है कि आपके पास सिक्स्थ कार्बन के पास भी ओ सी एस थ्री है, फिफ्थ कार्बन जो कि रिंग फॉर्मेशन में इन्वॉल्व था उसके पास क्या आ गया है ओ एच, सिर्फ इसकी डिफरेंस है। बाकी जितने भी कार्बन हैं उनके ओ एच की जगह जो हाइड्रोक्साइल ग्रुप थे वो सारे किस में कन्वर्ट हो चुके हैं, मिथॉक्सी ग्रुप में। और ये जो पांचवा कार्बन है जो कि रिंग फॉर्मेशन में इन्वॉल्व था, ये इसके साथ अब क्या लगेगा, इसमें ओ सी एस थ्री नहीं है, इसमें खाली क्या है हाइड्रोक्साइल ग्रुप, ये ही इसकी पहचान बनी।
अब देखिए जो ये आपका कंपाउंड आया, इसकी फिर हमने क्या कराया, इसका ऑक्सीडेशन कराया हमने एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में। नाइट्रिक एसिड की प्रेजेंस में जब ऑक्सीडेशन होगा तो देखिए एल्डिहाइडिक ग्रुप तो किसमें कन्वर्ट हो जाता है डायरेक्टली, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप में। देखिए जो चेंज हो रहा है वो बता रही हूँ मैं, aldehydic group get converted into the carboxylic acid group, और बाकी ही इसमें सारे मिथॉक्सी ग्रुप्स हैं, उनका हम कोई ऑक्सीडेशन नहीं कर सकते। बाकी इसमें जो फिफ्थ कार्बन पे जो कि रिंग में इन्वॉल्व था, इस कार्बन पे क्या आ गया है, ओ एच आ गया है। अब ये सेकेंडरी अल्कोहल है और आपका ये नाइट्रिक एसिड की प्रेजेंस में सेकेंडरी अल्कोहल कीटोन्स में कन्वर्ट होता है, ये सबको पता है। तो देखिए हमने सिर्फ ये जो आपका फिफ्थ कार्बन है उसको कीटोनिक ग्रुप में करा और बाकी जहाँ ओ सी एस थ्री था हमने उसको कोई नहीं चेंज करा, एक सिर्फ आपने एल्डिहाइडिक ग्रुप को कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप पे कन्वर्ट करा है। This is the intermediate compound. ये बहुत ही अनस्टेबल है, ये फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए एग्जिस्ट करता है, पर ये हम समझने के लिए हमने इसको इंटरमीडिएट कंपाउंड रखा है। डायरेक्टली आपको ये दो प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं इसमें। ये इंटरमीडिएट तो बहुत ही कम टाइम के लिए एग्जिस्ट करता है, बट सिर्फ हम ये समझने के लिए कि कैसे ये प्रोडक्ट बने। देखिए जब ये इंटरमीडिएट बनेगा, अब देखिए फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए बनेगा, अदरवाइज जो सेकेंडरी अल्कोहल है वो सीधे किस में कन्वर्ट होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप में कन्वर्ट होगा। कैसे कन्वर्ट होता है, पहले ये कुछ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स के लिए कीटोनिक ग्रुप में कन्वर्ट होगा, और आपको पता है कि कीटोनिक ग्रुप का जब हम ऑक्सीडेशन करते हैं तो there will be ring cleavage, either the ring will cleave from this side और फ्रॉम this side. तो देखिए अगर यहाँ से रिंग टूटेगी तो ये कौन सा कौन से कार्बन के बीच में से टूटी, this is the first carbon, second, third, fourth and fifth. This is the fifth carbon. So this is the ring cleavage between C four and C five carbon. देखिए सी फोर और सी फाइव, तो अगर ये रिंग टूटी, यहाँ से रिंग टूटी, तो आप देखिए स्ट्रक्चर को एज it is लिखिए, ये तो आप ऑलरेडी ऑक्सीडाइज हो चुका है, तो ये तो आपने ऐसे कैसे लिख दिया है, ऐसे कैसे लिख दिया, ये देखिए सेकेंड कार्बन का भी हमने ऐसे कैसे लिख दिया है, थर्ड कार्बन का भी ऐसे कैसे लिख दिया, और जो फोर्थ कार्बन है जहाँ से रिंग टूटी थी, लास्ट बच गया है carbon, this get converted into the carboxylic acid group. तो चार ही कार्बन आएँगे हमारे पास यहाँ पे, वन टू थ्री और फोर, क्योंकि ring get cleavage between the C four and C five. तो जब यहाँ से रिंग टूटेगी, इस पॉसिबिलिटी में आपको ये जो लास्ट कार्बन है this get converted into the C O H, बाकी आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे सेम है। इसका नाम क्या है, इसका नाम है, देखिए मिथॉक्सी ग्रुप कितने हैं, डा टू, तो इसका नाम है dimethoxy succinic acid, dimethoxy succinic acid. और अब अगर आपको यहाँ पे देखिए अगर रिंग क्लीवेज आपकी ये सी फोर सी फाइव ना होके आपकी क्या होती, सी फाइव इधर से रिंग टूटती, तो कौन सी रिंग टूटती है आपको, कार्बन नंबर पाँच और कार्बन नंबर छः के बीच की। तो ये ये रिंग आपकी क्लीवेज होती C five and C six. तो मैंने यहाँ लिखा है सी फाइव और सी सिक्स में क्लीवेज होगी, तो आप प्रोडक्ट कैसे लिखोगे, देखिए बिल्कुल सेम लिखते आओगे ऊपर से नीचे तक। और जो लास्ट कार्बन है इसको किस में कन्वर्ट कर देना है, सी ओ एच में। तो हमने यही करा है देखिए। तो कंपाउंड में आपके कितने मिथॉक्सी ग्रुप आ गए, तीन मिथॉक्सी ग्रुप हैं, और इस कंपाउंड का नाम है ट्राई मिथॉक्सी ग्लूटेरिक एसिड। यही मेन प्रोडक्ट हमने जब लेबोरेटरी में, ये तो हम ऑन पेपर करके देख रहे हैं, जब ये सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स लेबोरेटरी में कराए गए तो हमें मेन प्रोडक्ट यही मिले थे, trimethoxy glutaric acid and dimethoxy succinic acid. तो इस एक्सपेरिमेंट से हम ये कह सकते हैं कि glucose is existing in the six membered ring only. और आपको जब एग्जाम में पूछा जाता है कि how can you determine the ring size, तो you have to write down write down these series of reactions, and with the help of this series of reactions we can say that glucose is existing only in the six membered ring. अब देखो अगर ये फाइव मेंबर रिंग होता तो हम उसकी पॉसिबिलिटी भी लेके देख लेते हैं। अगर ये फाइव मेंबर रिंग में एग्जिस्ट करता तो देखिए क्या होता। देखिए मैंने फाइव मेंबर रिंग बना रखी है, this is the first carbon, second, third, fourth, चार कार्बन और पांचवा ऑक्सीजन इसमें इन्वॉल्व है। जब फाइव मेंबर रिंग बनती है तो कौन से कार्बन का हाइड्रोक्साइल ग्रुप इन्वॉल्व होता है, फोर्थ कार्बन का। जब सिक्स सिक्स मेंबर रिंग बनती है तो फिफ्थ कार्बन का OH इन्वॉल्व होता है। तो अब हमने फाइव मेंबर रिंग बनाई है तो देखिए ये हमने इन्वॉल्व कर दी, वही same series of reaction. First step में आपका C S three O H और एच सी एल की प्रेजेंस में क्या होगा, फर्स्ट कार्बन का हाइड्रोक्साइल ग्रुप किस में कन्वर्ट हो जाएगा, ओ सी एस थ्री में। ये मैंने इकट्ठे लिख दिए दोनों रिएक्शंस, फर्स्ट और सेकंड। लेकिन हमें अगर ऊपर वाली रिएक्शंस, ऊपर जो सिक्स मेंबर रिंग में हमने रिएक्शंस देखी थी तो उसमें हम क्या कह रहे थे कि फर्स्ट कार्बन का ओ एच सीधे किस में कन्वर्ट हो रहा था, ओ सी एस थ्री में, बाकी स्ट्रक्चर क्या थी, सेम थी। अब जो डायमिथाइल सल्फेट की प्रेजेंस में फिर क्या हुआ था, बाकी जितने भी ओ एच थे वो किस में कन्वर्ट हो गए थे, ओ सी एस थ्री में। ये देखिए सेम, हम बिल्कुल सेम कर रहे हैं। अब हमने सिर्फ क्या करा है, सिक्स मेंबर रिंग की बजाय जिसमें कि इस कार्बन का ओ एच इन्वॉल्व हो रहा था उसकी बजाय हमने यहाँ पे फाइव मेंबर रिंग कर दी है। देखिए अगला स्टेप वही dilute H C L, dilute H C L की प्रेजेंस में ये ग्लूकोसाइडिक लिंकेज खुलेगी, this group get converted into O H again, बाकी स्ट्रक्चर सेम है। आगे देखिए जब ये ओ एच में कन्वर्ट हो गया तो there is a possibility of ring opening. अब रिंग ओपन करिए आप, रिंग ओपन आप करोगे तो ये कार्बन जो है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, सी एच ओ में। ये ब्रेकेज होगी यहाँ पर रिंग। और अब ये कार्बन देखिए कौन सा है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। फोर्थ कार्बन के साथ क्या आ जाएगा, ओ एच। फोर्थ कार्बन के साथ आपका ये देखिए फोर्थ कार्बन है, इसके साथ क्या आ गया है, ओ एच। बाकी सारे कार्बन के ओ एच किस में कन्वर्टेड है, ओ सी एस थ्री में। ये पहचान हो गई इसकी।
अब अगर हम इसका फिर वही सेम रिएक्शंस हैं जो हमने सिक्स मेंबर में करी थी, एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन करेंगे तो देखिए अब ये फर्स्ट कार्बन तो हो गया सी ओ एच में कन्वर्ट, अब फोर्थ कार्बन के पास है सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप, तो अब फोर्थ कार्बन पे कीटोनिक ग्रुप आएगा और ये कीटोनिक ग्रुप जो है अब रिंग क्लीवेज कहाँ से कहाँ हो सकती है, देखिए first carbon, second carbon, third, fourth और फिफ्थ। अब रिंग क्लीवेज की possibility either this between C three and C four और between C four and C five. अगर C three and C four यहाँ से रिंग टूटेगी तो देखिए ये ऊपर का सेम सी ओ एच, ये सेम, और जो लास्ट कार्बन है इसको आपने सी ओ एच में कन्वर्ट कर देना है, हमने यही करा है। इसका नाम है मिथॉक्सी मेलोनिक एसिड। क्या है इसका नाम? This is methoxy malonic acid. और अगर रिंग क्लीवेज यहाँ से हुई, भाई कीटोनिक ग्रुप के आसपास से ही होगी, रिंग क्लीवेज अगर यहाँ से हुई that is between C four and C five, तो आपको क्या मिलेगा, देखिए यहाँ से रिंग टूटी तो आप बाकी स्ट्रक्चर तो सेम लिखते चले और जो लास्ट कार्बन है उसको आपने सी ओ एच में कन्वर्ट कर देना है, तो लास्ट कार्बन यही है, देखिए ऐसे कैसे आ गया आपका, बाकी तो सेम था। This is the dimethoxy succinic acid. तो आपको मेन प्रोडक्ट क्या मिला यहाँ पे, this is the sorry हाँ डायमिथॉक्सी सक्सीनिक एसिड। हमें मेन प्रोडक्ट मिला यहाँ पे methoxy malonic acid and the dimethoxy succinic acid if we are considering that the ring size of glucose was 5, अगर हम ये कंसीडर करते हैं तो। और अगर हम सिक्स मेंबर रिंग कंसीडर कर रहे थे ऑन पेपर जब हम रिएक्शंस कर रहे थे तो हमें मिल रहा था time trimethoxy glutaric acid and the dimethoxy succinic acid with the same series of experiments. और जब लेबोरेटरी में ये एक्सपेरिमेंट करे गए तो हमें प्रोडक्ट जो मिले वो ये मिले trimethoxy glutaric acid and the dimethoxy succinic acid. और ये हमें कब मिल रहे हैं, जब हम Glucose को क्या एज्यूम कर रहे हैं, सिक्स मेंबर रिंग। तो ये एविडेंसेस ये शो करते हैं that glucose is existing only in the six member ring. और सिक्स मेंबर रिंग को हम बोलते हैं pyranose form, means glucose is existing only in the pyranose form. तो ऐसे हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। रिंग साइज पे आपका कई बार क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप उसको सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स से ही आप उसको डिनोट करोगे। हमने कुछ भी नहीं करा है। सीरीज ऑफ एक्सपेरिमेंट्स में सबसे पहले आपने मिथाइल अल्कोहल से रिएक्शन कराई है, दोबारा आपने डाईमिथाइल सल्फेट से रिएक्शन कराई है, अगले स्टेप में आपने हाइड्रोलिसिस कराया है और लास्ट स्टेप में आपने ऑक्सीडेशन कराया है in the presence of H N O three, और आप उस प्रोडक्ट्स को ईजिली लिख सकते हैं। Okay, thank you.